How to regain control of syllabus. या आपके दो चैप्टर है, चार चैप्टर है, पाँच चैप्टर, इवन 50% सिलेबस अगर मिस हो रहा है ना तो भी आईआईटी मिस नहीं होने वाला है, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम आपके सामने अभी पड़ा हुआ है। जो भी आपका टाइमिंग है उसमें 80% टाइम आपको करंट सिलेबस में देना है, 20% टाइम आपको उस चैप्टर को देना है जो आपका मिस हो गया है। आपका मेंटर आपकी बहुत हेल्प कर सकता है। एक बात पे मैं हमेशा एम्फेसाइज कर रहा हूं कि अगर आप अपने मेंटर के क्लोज होते हैं तो आपकी सक्सेस के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट के बारे में बात करने आ रहा हूं, how to regain control of syllabus. बहुत बार टॉपिक डिफिकल्ट होने की वजह से या किसी मेडिकल इमरजेंसी की वजह से या किसी फैमिली फंक्शन की वजह से स्टूडेंट को कुछ क्लासेस मिस करनी पड़ती हैं, और जब वो क्लास मिस करता है तो उससे उसके टॉपिक्स छूट जाते हैं। कभी कभी ऐसा भी होता है कि कोई टॉपिक समझ में ही नहीं आता है, और ऐसे सिचुएशन में स्पेशली क्लास 11 से ट्वेल्थ मूविंग स्टूडेंट्स हैं, वो बहुत ही पजल्ड फील करते हैं और बहुत ही, अ, दुखी हो जाते हैं। समटाइम्स उनको ये फील होना शुरू होता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि मुझसे आईआईटी मिस हो जाएगा। एक बात का पहली बात आप ध्यान रखें कि आपके दो चैप्टर है, चार चैप्टर है, पांच चैप्टर, इवन 50% सिलेबस अगर मिस हो रहा है ना तो भी आईआईटी मिस नहीं होने वाला है, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम आपके सामने अभी पड़ा हुआ है, बहुत टाइम है। You got infinite time, let me assure you, you got infinite time. अब इस सिचुएशन को हम टैकल कैसे करें, मैं इसके बारे में स्टेप बाय स्टेप कुछ फंडामेंटल बातें आपको बता रहा हूं। सबसे पहला काम आप ये करें कि आप अपने मेंटर से मिलें। सबसे पहले अपने मेंटर से मिलें और उस मेंटर से पूछें कि सर ये टॉपिक्स मिस हुए हैं, इसमें कौन से टॉपिक ऐसे हैं जिनको मैं ऑप्शनल बोल सकता हूं, कौन से ऐसे हैं जिनको मैं एसेंशियल बोल सकता हूं, और कौन से ऐसे हैं जिनको मैं डिजायरेबल बोल सकता हूं। That means आपको प्रायोरिटाइज करना है, आपको प्रायोरिटी डिसाइड करनी है कि कौन से चैप्टर को आप सबसे पहले टैकल करेंगे। इसमें ऑप्शनल टॉपिक का मतलब ये होता है कि कोई क्या कोई ऐसा टॉपिक है जो इंडिपेंडेंट है, जिसपे किसी और टॉपिक की डिपेंडेंस नहीं है, जिसकी कहीं और कनेक्टिविटी नहीं है, क्लास ट्वेल्थ में जिसका कोई बहुत ज़्यादा रोल नहीं है, और वो एक अपने आप में प्योरली इंडिपेंडेंट टॉपिक है जिसको आप कभी भी टैकल कर सकते हैं। तो ऐसे इंडिपेंडेंट टॉपिक को तो जो आपको ब्रेक मिलेगा 11 से ट्वेल्थ के बीच में, जो आपको 1 मंथ का ब्रेक मिलेगा, उस ब्रेक के दौरान आपको ऐसे टॉपिक को डील करना है। तो यहाँ पे ऑप्शनल का मतलब था इंडिपेंडेंट टॉपिक। अभी आपको वो टॉपिक चूज करना है जो एसेंशियल है, और ये आपके मेंटर आपको सजेस्ट करेंगे कौन सा टॉपिक एसेंशियल है, किसकी आगे लेटर ऑन कनेक्टिविटी है। तो अब आपने एक डिसीजन ले लिया कि कौन सा टॉपिक एसेंशियल है, अब हम किसको करने आ रहे हैं। नेक्स्ट, हरी अप नहीं करें। आप ये नहीं सोचें कि जो टॉपिक्स आपके मिस हुए हैं या जो पार्ट ऑफ सिलेबस आपका मिस हुआ है उसको आप बहुत जल्दी हरिडली कवर कर लेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं सोचें। इनफैक्ट आप एक प्लान के अकॉर्डिंग चलें। ब्रॉडली आपका जो प्लान होना चाहिए वो ये होना चाहिए, in a month, in a month one chapter in each subject आपको कवर करना है। That means आपने एक टारगेट बना दिया In a month one chapter in each subject, that means on average ten days में आप एक चैप्टर कवर करेंगे। और इस बात को ध्यान रखिएगा, कोशिश ये करिएगा कि आप एक बार में एक ही चैप्टर कवर कर रहे हो, न्यू चैप्टर एक ही कवर कर रहे हो। तो करंट सिलेबस तो कभी मिस नहीं करना है, करंट सिलेबस को तो हमेशा होल्ड ऑन कर चलना है। इवन if कुछ भी, कुछ कम भी समझ में आ रहा है तो भी अपनी तरफ से पूरी शक्ति लगानी है कि करंट सिलेबस को आप डिफेंड करते रहें, उसके एवरेज लेवल पे एटलीस्ट होल्ड ऑन करते रहें। तो करंट सिलेबस को तो कभी मिस करना ही नहीं है। आपके पास अगर टोटल हंड्रेड आवर्स हैं तो उस हंड्रेड आवर्स में eighty hours, that means eighty percent of time तो करंट सिलेबस को आपको देना ही देना है। Twenty percent of time every day आपको उस पार्ट को देना है जो आपसे मिस हो चुका है, जिसको आपको कवर करना है। तो twenty percent of your time आपको डिवोट करना है उस चैप्टर को जो किसी वजह से आपसे मिस हो गया है, स्लिप हो गया है, ठीक है। अच्छा, अब आप ये ध्यान रखें कि जो ट्वेंटी परसेंट टाइम आप मिसिंग चैप्टर को दे रहे हैं, क्योंकि इसको आप टाइम कम दे रहे हैं, आप एक प्लान के तहत चल रहे हैं, अकॉर्डिंग टू अ प्लान चल रहे हैं, तो इसलिए किसी भी कीमत पर ये जो ट्वेंटी परसेंट टाइम आप दे रहे हैं ये मिस नहीं होना चाहिए। It should be followed religiously. ये ट्वेंटी परसेंट टाइम वाला पार्ट आपको रिलीजियसली एकदम फॉलो करना है, इसको मिस नहीं करना है। दैट्स आप ये इंश्योर कर लें, एक कैलेंडर बना लें, उस कैलेंडर में वीकली बेसिस पर आप इंश्योर करें कि जो टाइम आपने मिस पार्ट के लिए अलोकेट किया था वो किसी भी कीमत पर मिस नहीं होना चाहिए, क्योंकि करंट टॉपिक को तो आप कंटिन्यूटी में थोड़ा सा एक्सटेंड कर सकते हैं, बट जो मिस टॉपिक है उसका प्लान अगर बिगड़ गया तो शायद हो सकता है दोबारा रिकवरी ना हो पाए, क्योंकि आगे हो सकता है कुछ और पाइलअप हो जाए, इसको आपको कवर करना पड़े। तो आप इस ट्वेंटी परसेंट पार्ट को मिस ना करें, इसको एक आप प्रायोरिटी दें। डियर स्टूडेंट्स, अभी तक मैंने आपसे डिस्कशन किया किया है, पहले आप मेंटर से मिलें, नंबर वन, उससे आप डिसाइड करवाएं कि किसकी प्रायोरिटी सबसे ज्यादा है, जिन टॉपिक्स की प्रायोरिटी सबसे ज्यादा है उसको आपको सबसे पहले लेना है। फिर मैंने आपसे कहा कि जो भी आपका टाइमिंग है उसमें एटी परसेंट टाइम आपको करंट सिलेबस में देना है, ट्वेंटी परसेंट टाइम आपको उस चैप्टर को देना है जो आपका मिस हो गया है। अब बात ये हो रही है कि आपको उसको टैकल कैसे करें, कौन सा टॉपिक पढ़, कैसे पढ़ें उसको। अब क्योंकि आपका चैप्टर मिस हो चुका है, तो एक ऑप्शन तो आपके पास ये है कि आप डाउट काउंटर में जाकर के वन टू वन में उसको आप पढ़ सकते हैं। तो जैसा कि एलन करियर इंस्टीट्यूट में आप जानते हैं कि यहाँ पर मॉर्निंग में एट ओ क्लॉक से इवनिंग एट ओ क्लॉक तक डाउट काउंटर्स अवेलेबल होते हैं, आप टीचर से वन टू वन में पढ़ सकते हैं।
अगर डाउट काउंटर की सुविधा आपके संस्थान में अगर अवेलेबल नहीं है तो मेरा आपको सजेशन ये होगा कि आपको एक इसकी स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक ले लें और उस स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक को अपनी तरफ से लाइन बाय लाइन पढ़ने की कोशिश करें, उसका इंटरप्रिटेशन करने की कोशिश करें। थोड़ा समय जरूर लगेगा, बट कोशिश करें उस चैप्टर को line by line with patience hold on करें, पढ़ना शुरू करें। पूरा कंप्लीट पढ़ने के बाद जो भी फंडामेंटल एक्सरसाइज है उस फंडामेंटल एक्सरसाइज को कंप्लीट करें। आपको सिर्फ एक ही एक्सरसाइज करनी है, fundamental exercise. Fundamental exercise complete होने के बाद अब आपको ट्रांसफर होना है towards an exercise devoted to previous year JEE advance questions. जब आप previous year JEE advance questions कर लेंगे तो जो फंडामेंटल्स आपने लर्न किए हैं उसकी एप्लीकेशन आपको क्लियर हो जाएगी। आपको ये क्लियर हो जाएगा किस लेवल तक मुझे जाना है, आपको ये क्लियर हो जाएगा किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, किस पैटर्न क्वेश्चंस आते हैं, and what is level and what to expect. तो आपको सिर्फ दो एक्सरसाइज करनी है, एक एक्सरसाइज करनी है फंडामेंटल एक्सरसाइज, दूसरी एक्सरसाइज आपको करनी है JEE एडवांस की एक्सरसाइज। ये दो करने के बाद आप ऑलमोस्ट उस चैप्टर में एवरेज लेवल पे आ चुके होंगे। जब आप बुक का चुनाव कर रहे हैं तो मेरी एडवाइस ये होगी कि आप एक स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक चूज करें, साथ ही साथ एनसीईआरटी के एटलीस्ट सॉल्व एग्जाम्पल्स पढ़ लें और कोशिश करें कि आपके जो मॉड्यूल्स हैं उसमें कुछ अगर आपको सॉल्व एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं तो उसको कवर अप करें। आप किसी अपने फ्रेंड की भी हेल्प ले सकते हैं, उसके नोट्स ले सकते हैं, बट किसी दूसरे के नोट्स से पढ़ना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि वो ऑलरेडी बहुत शॉर्टकट में लिखता है तो वो उतना इफेक्टिव नहीं होता है। बट अगर अवेलेबिलिटी है किसी अच्छे नोट्स की तो उसको आप कंसल्ट कर सकते हैं। इस मैटर में आपका मेंटर आपकी बहुत हेल्प कर सकता है। एक बात पे मैं हमेशा एम्फेसाइज कर रहा हूं कि अगर आप अपने मेंटर के क्लोज होते हैं तो आपकी सक्सेस के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि मेंटर आपको बहुत तरीके से हेल्प करता है। तो आप अपने मेंटर से मिलें और मेंटर से कहें कि अगर उसके पास कोई नोट्स अवेलेबल हैं जो कि इजी लैंग्वेज में हो और आपकी हेल्प कर सकें, तो आप मेंटर से नोट्स ले सकते हैं। तो दैट मीन्स मैंने आपसे ये कहा कि आप कोशिश करें कि मेंटर से आपको नोट्स मिल जाएं। वो नोट्स नहीं मिल रहे हैं तो आपको स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक लें, उससे पढ़ने की कोशिश करें। आपको सिर्फ दो एक्सरसाइज करनी है, एक फंडामेंटल एक्सरसाइज करनी है और एक JEE एडवांस की एक्सरसाइज करनी है। इतना करने के बाद आप एक एवरेज लेवल पे आ चुके होंगे। और इसका जो एनहांसमेंट है, जब आपको ब्रेक मिलेगा आफ्टर द इलेवेंथ सिलेबस फिनिश, तो उस ब्रेक में आपको जो इलेवेंथ क्लास होता है उसको स्ट्रेंथन करना होता है। तो उन टॉपिक्स को आप स्ट्रेंथन कर सकते हैं, इससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा और आपके अच्छी रैंक आने के चांसेस बढ़ जाएंगे।